और बात करेंगे मुझदफर पुर जिले के सक्रा प्रकंड अंतरगत उत्क्रमत मध्य विदाले सिराजबाद की तो जहां एक बच्चे को नामांकन दाखिल कराने को लेकर हुए विवाद में प्रधाना अध्यापक आजे कुमार राये ने कई सिक्षक और सिक्षिकाओं को कै कैची से भोग कर बुरी तरह से जख्मी कर दिया जिसमें शात्रों शात्राय सक्रा रेफरल अस्पताल में इलाजरत है तो बताते चले कि आनाक बच्चे के वयो व्रिद्ध दादा बच्चे का नामांकन दाखिल कराने पहुचे जहां प्रधाना अध्यापक ने नामांकन क के लिए कहा तो आवेश में आकर हैड मास्टर ने टीचर पर कैची से प्रहार किया जिसके बाद अगल बगल से बीच बचाव करने पहुचे सिक्षक और सिक्षिका को भी हैड मास्टर ने कैची से हमला कर जख्मी कर दिया वहीं ग्रामनों के जुटते ही मौके से प्रधान वहाँ जगर लगाई देखे तो हम समझाने के उद्यस से गये थे लेकिन मास्टर सामें ट्रिंदम वह हमको पैची भूख देते अगर हमको ग्रामन नहीं बचाता था है सब नोच नाच लिए है नोबजे समय से इसको खुला है बच्चे आये थे सारे बच्चे प्रातना कराई गई इसमें क्या हुआ कि गार्जियन आये थे बच्चे को ने करके एडविशन करने के लिए और वह बच्चा मतलब लबद दो महीने दो साल से यहां पर रह रहा है और आज एडविशन की मुहिया चलाई जा रही है उसमें उसको एडविशन कराने के बाद किया गया गया गार्जियन काफी रिक्वेस्ट कर रहे थे कि एडविशन कर लिया जाए लेकिन हमारे हैडवासर साहिब जो है काफी एडव्रेसिव हो गया है क्या कि नहीं पोशक जो बच्चा यहां पर आ रहा है उसकी बहन भी पर रहे हैं उसको लिए कमिशन के लिए लुग मार्विट के उसको लुकसान हुआ जो बच्चा मेरा लरका भी होस्पीटल में इसका नाम है बच्चा का है जो है एक गारजीन जो है बिर्दवेक्टी नाम लिख माने के लिए एक बच्चा को ले कर लिए और वो बच्चा जो है हमारे इसकूल में दो साल से आ रहा है वो बच्चा परता है इसी करण से अम लोग भी नहीं तो उन्र नहीं तो लाए इसी वज़ा से जो हुआ उसका जो है तो मैं नहीं नाम नहीं तेंगे जिस्तार सो उसमें परतना हुआ था तो साल सो गए थे इसका आप सो